साधर प्रनाम समस्त भक्तों का श्री राम चरित मानस के सत्संग में सुस्वागतम इस अत्यंत शोभा मई पाठ में गोस्वामी तुलसिताज जी आगे लिखते हैं मैं अपनी दिसी किने निहोरा तिने निज और ना लाउप भोरा भायस पले ही अतिय नुरागा हो ही निरामिश कभू की कागा भावार्थ मैंने अपनी ओर से विनिती की है परन्तु वे अपनी ओर से कभी नहीं चुकेंगे कौवों को बड़े प्रेम से पालिये परन्तु वे क्या कभी मास के त्यागी हो सकते हैं बंदें संथ असजन चरना दुख प्रत उभय बीच कचु बरना बिचुरत एक प्रान हरी लेहीं मिलत एक दुखदारुन देहीं भावार्थ अब मैं संथ और असंथ दोनों के चरनों की वन्ना करता हूँ दोनों ही दुख देने वाले हैं परन्तु उनमें कुछ अंतर कहा गया है भे अंतर यह है कि एक तो बिचुरते समय प्रान हर लेते हैं और दूसरे मिलते हैं तब दारन दुख देते हैं अर्थात संतों का बिचुरना मरने के समान तुगदाई होता है और असंतों का मिलना उब्जही एक संग जग माही जलत जोग जिमी गुन बिल गाहीं सुधा सुरासम साधू असाधू जनक एक जग जलदिया गादू हावार्थ दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं पर कमल और जोग की तरह उनके गुन अलग-अलग होते हैं कमल दर्शन और स्पर्ष से सुख देता है किन्तु जोग शरीर का स्पर्ष पाते ही रक्थ चूसने लगती हैं साथू अम्रित के समान मृत्य रूपी संसार से उबारने वाला और असाथू मदिरा के समान मोह प्रमाद और जर्ता उत्पन करने वाला है दोनों को उत्पन करने वाला जगत रूपी अगाद समुद्र एक ही है शास्त्रों में समुद्र मंतन से ही अम्रित और मदिरा दोनों की उत्पत्ती बताई गई है भल अन्भल निज निच करतूती लहत सुझस अपलोग बिभूती सुधा सुधा कर सुर्सरी साधू गरल अनल कलिमल सरी ब्यादू गुन अवगुन जानत सब कोई जो जेही भाव नीकते ही सोई भावार्थ भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुन्दर यश और अप्यश की संपत्ती पाते हैं अम्रित चंद्रमा गंगाजी और साधू एवं विश अगनी और कल्यूप के पापो की नदी अर्थात कर्म नाशा और हिंसा करने वाला व्याद इनके गुन अवगुन सब कोई जानते हैं किन्तु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है भलो भलाई ही पै लहई लहई निचाई ही नीचू सुधा सुराया अमरताम गरल सराया मीचू भावार्थ भला भलाई ही ग्रहन करता है और नीच नीशता को ही ग्रहन किये रहता है अमरित की सराहना अमर करने में होती है और विश की मारने में इस आवश्यक सथ समागम में हमारे साथ निरंतर मनान कर इसे अधिक्तम उप्योगी मानत दे। सभी सादकों का जीवन अतियानन महीं हो।